नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएँगे लाजवाब और स्वादिष्ट चिकन मसाला। अगर आप भी नॉनवेज के शौकीन हैं तो इसे आप अपने घर पे एक बार ज़रूर बनाएँ। तो अगर आपको भी कुछ स्पाइसी और मसालों से भरपूर खाने का मन करे तो आप भी अपने घर पे चिकन मसाला ज़रूर ट्राई करें। और इस रेसिपी को बनाने में हम पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करने वाले हैं। और चिकन मसाला को बनाना बहुत ही आसान है और बहुत कम टाइम में बन के तैयार हो जाता है। मैं हूँ सुप्रिया सिंह और स्वागत है आपका S'S kitchen में। तो चलिए बनाते हैं इस आसान सी रेसिपी को और देखते हैं कि इसे बनाने में हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत होगी। सबसे पहले हम एक के जी चिकन लेंगे और इसे अच्छे से धो लेंगे। तो हम 700 ग्राम प्याज लिए हैं, इसे हम छील के धो लिए हैं और हम इस प्याज को स्लाइस में चॉप कर लेंगे। हम प्याज की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा लेंगे क्योंकि यहाँ पे हम टमाटर का यूज़ चिकन में नहीं करने वाले हैं। साथ ही हम चिकन में पानी को ऐड नहीं करेंगे। तो हमने सभी प्याज को अच्छे से चॉप कर लिए हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम तेल रखेंगे और तेल को हम गर्म होने देंगे। अब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें हम कुछ खारे मसाले ऐड करेंगे। तो दो पीस हमने दालचीनी लिए हैं, वन बाई हाफ़ चम्मच जीरा लिए हैं, चार पीस छोटी इलायची लेंगे, एक पीस बड़ी इलायची लेंगे, दो पीस हम सूखे मिर्च लेंगे, दस से पंद्रह काली मिर्च लेंगे और दो से तीन पीस तेज़पत्ता लेंगे। अब हम सभी को तेल में ऐड करेंगे। सभी खारे मसाले का कलर गोल्डन होने देंगे। तो अब सभी खारे मसाले का कलर चेंज हो गया है तो इस टाइम हम प्याज को ऐड करेंगे इसमें और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको इसमें से कोई भी खारा मसाला पसंद नहीं हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। चिकन में खारे मसाले को ऐड करने से चिकन काफ़ी टेस्टी बन के तैयार होता है। अब हम प्याज को सुनहरा कलर होने तक पकाएंगे। तो जब तक प्याज भून रहा है तब तक हम होममेड मसाला तैयार कर लेते हैं। तो हम होममेड मसाले के लिए अदरक लेंगे। अदरक को हमने छील के कट कर लिया है। लहसुन लेंगे पंद्रह से बीस कली, पाँच से छः पीस लौंग लेंगे, एक बड़ी इलायची लेंगे, पंद्रह से बीस काली मिर्च लेंगे और वन बाई हाफ चम्मच जीरा लेंगे। अब हम सभी मसाले को एक जगह ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से कूट लेंगे। तो हमें इस प्रकार से सभी मसाले को अच्छे से कूट लेना है। ये मसाला आप अपने सब्जी, मटन, चिकन सभी में यूज कर सकते हैं। खारे मसाले को कूट कर चिकन में रखने से चिकन का टेस्ट काफ़ी अच्छा हो जाता है। प्याज को हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे। अब प्याज अच्छे से भून गया है, इसमें हम चिकन को ऐड करेंगे।
इसमें हम चिकन को डालकर दो मिनट तक भून लेंगे। इस वक्त हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। दो मिनट हो गया है तो अब हम जो मसाले बनाए हैं उसे चिकन में डाल देंगे और उसे तीन मिनट तक और भूनेंगे। चिकन को हम बीच बीच में चलाते रहेंगे जिससे कि चिकन कढ़ाई में सटे नहीं। तो हमने चिकन को तीन मिनट अच्छे से भून लिए हैं। तो अब हम एक चम्मच धनिया पाउडर लेंगे, एक छोटे चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे और एक बड़े चम्मच मिर्चा पाउडर लेंगे और दो बड़े चम्मच दही लेंगे। दही ताज़ा होना चाहिए और एक चम्मच नमक लेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनेंगे। अभी हमें चिकन को कंटिन्यू चलाना है जिससे कि दही फटे नहीं। तो हम चिकन को चलाते रहेंगे। हमने चिकन को पाँच मिनट अच्छे से भून लिए हैं। आप देख सकते हैं कि मसाले से तेल अलग होने लगा है। अब हम चिकन को लो फ्लेम पे 10 मिनट तक ढक के पकाएँगे। हमने चिकन में 100 ग्राम तेल यूज़ किए हैं। आप इस जगह पे थोड़ा कम भी तेल को यूज़ कर सकते हैं। बीच बीच में हम चिकन को चलाते रहेंगे। चिकन मसाला खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अब हमने चिकन को 10 मिनट ढक के पका लिए हैं। अब इसमें हम एक चम्मच चिकन मसाला ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे चार से पाँच मिनट और पकाएँगे। तो अब हमारा चिकन मसाला बनके तैयार हो गया है। तो आप देख सकते हैं कि चिकन मसाला देखने में कितना यम्मी लग रहा है और ये खाने में उतना ही स्वादिष्ट होता है। आप भी इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर बनाएँ और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको चिकन मसाला रेसिपी कैसा लगा। तो आप एक बात का नोटिस कर सकते हैं कि हमने चिकन मसाला को बनाने में बिल्कुल पानी का यूज़ नहीं किए हैं। तो अब हम गैस को बंद करेंगे क्योंकि अब हमारा चिकन मसाला बनके तैयार हो गया है। अब इसे हम धनिया से गार्निश कर लेंगे। आपको चिकन मसाला बनाने में 30 से 40 मिनट लग जाएँगे।
तो आप देख सकते हैं कि हमारा चिकन कितने अच्छे से पक के तैयार हो गया है। साथ ही चिकन के अंदर तक मसाले चले गए हैं।
तो अगर आप भी मेरे चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं आपसे एक यूनिक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.